हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो यहाँ पे आई कार्ड पे आप क्लिक करेंगे तो आपको वीडियोस मिल जाएगी और इसके साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे वीडियोस मिल जाएगी। अगर आप systematic wise, question wise, proper topic wise videos देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में हमसे बोला जा रहा है the advantage of stationary armature of a synchronous machine is. तो यहाँ पे हमसे कहा जा रहा है कि हमारे पास जो सिंक्रोनस मशीन है उसमें हमने आर्मेचर को स्टेशनरी लिया है, तो उसकी क्या क्या एडवांटेज होंगे। ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे गिवन है। तो सबसे पहले देख लेते हैं सिंक्रोनस मशीन की हमसे यहाँ पे बात की जा रही है और उसमें भी हमें कंडीशन गिवन है। तो यहाँ पे हम सबसे ले सिंक्रोनस मशीन की यहाँ पे बात की जा रही है, उसमें हमें कंडीशन गिवन है। हम बात करें स्टेशनरी आर्मेचर की। स्टेशनरी आर्मेचर अगर हमें गिवन है तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो रोटेटिंग पार्ट होगा वो क्या होगा, फील्ड सिस्टम होगा। रोटेटिंग, ये चीज़ मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि अगर आपसे क्वेश्चन में गिवन हो कि सिंक्रोनस मशीन के आपको बताना है रोटेटिंग अगर हमारा फील्ड सिस्टम है तो क्या क्या एडवांटेज होंगे, तो वो सेम ही होंगे। तो रोटेटिंग फील्ड सिस्टम की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। फील्ड सिस्टम की जगह अगर सर्किट गिवन हो तब भी सेम ही है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें होती है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सिंक्रोनस मशीन में अगर हमारे पास स्टेशनरी आर्मेचर है, आर्मेचर का जो पार्ट है हमारा वो स्टेशनरी है और, और जो हमारी रोटेट हो रही है वो बेसिकली फील्ड सिस्टम है, वो हमारा रोटेट हो रहा है। तो सबसे पहले अगर हम देखें, अगर इसकी बात करते हैं स्टेशनरी आर्मेचर के केस में जो हमारे पास स्लिप रिंग्स होती है उनकी वैल्यूज़ कम होती है। स्लिप रिंग्स है हमारे पास बेसिकली, ऐसा क्यों होता है वो भी अभी हम देखते हैं। स्लिप रिंग्स की वैल्यू हमारे पास कम होती है, कम होती है कितनी होती है तो दो होती है। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पे हमें डीसी सप्लाई देनी होती है फील्ड सिस्टम को, डीसी सप्लाई के लिए होती है फील्ड सिस्टम। नेक्स्ट बात की जाए कि स्लिप रिंग्स तो चलो कम होती है, इसकी रिड्यूस होती है, नंबर्स के हमारे ज़्यादा नहीं चाहिए होता, ओनली टू रिक्वायर्ड होते हैं क्योंकि डीसी की सप्लाई करनी होती है इसलिए। बात करते हैं यहाँ पे जो हमारे पास रोटर पे जो हम इसको इंसुलेटेड करते हैं, रोटर की जो वाइंडिंग्स होती है बेसिकली, तो जो हाई वोल्टेज वाइंडिंग्स होती है उनको इंसुलेट करने के लिए जो डिफ़िकल्टी आती है उसको इंसुलेट करने के लिए आप इस तरह से बोल सकते हैं। तो हाई वोल्टेज इंसुलेशन के लिए अगर हम हाई इसको हाई वोल्टेज इंसुलेशन प्रोवाइड कराते हैं उस कंडीशन में, किस साइड पे, रोटर साइड पे। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है, हाई वोल्टेज इंसुलेशन प्रोवाइड कराना रोटर साइड पे थोड़ा डिफिकल्ट होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि और हमारे पास क्या क्या चीज़ें इसमें, मतलब आप बोल सकते हैं कि रोटर साइड की अगर हम बात करें तो उस पर ये थोड़ा सा प्रोवाइड कराना एक तरह से इसका बोल सकते हैं कि स्टेशनरी आर्मेचर के केस में अगर हम बात करते हैं तो रोटर साइड पे जो एक तो हमारा स्टेशनरी तो आर्मेचर हो गया, लेकिन जो हमारा फील्ड है रोटेटिंग फील्ड, उस पर अगर हम इंसुलेशन प्रोवाइड कराते हैं तो उस कंडीशन में हाई वोल्टेज के केस में हमारे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क बन जाता है वो। और अगर हम बात करें इससे रिलेटेड, अगर यहाँ पे मुश्किल पड़ जाता है तो ऑब्वियसली जो स्टेशनरी आर्मेचर की अगर हम बात करें वहाँ पे इजीली हम, हम इंसुलेशन प्रोवाइड करा सकते हैं। तो यहाँ पे हमसे एडवांटेज पूछा जा रहा है, तो स्टेशनरी आर्मेचर के केस में कॉइल्स में इंसुलेट करना या फिर बोल सकते हैं थोड़ा स्टेशनरी आर्मेचर साइड इजी हो जाता है, इजीली प्रोवाइड करा सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि इसकी स्पीड, अगर हम फील्ड हमारा रोटेटिंग है तो इसकी स्पीड जो हमारी हायर जो ये स्पीड पे वर्क करता है उस कारण हायर स्पीड रहती है इसकी रोटेटिंग फील्ड साइड पे, जो बेसिकली हमारा रोटर साइड हम बोल सकते हैं। तो उस कंडीशन में इसको कूलिंग कर, इसकी जो वाइंडिंग्स होती है वो मोर एफिशिएंटली इसको कूल करा सकते हैं हम। जैसे अगर हमारा स्टेशनरी पार्ट यहाँ पे जो सॉरी आर्मेचर पार्ट है वो हमारा स्टेशनरी है, अगर उसकी जगह रोटेटिंग होता तो वहाँ पे वो चीज़ डिफ़िकल्ट हो जाती, लेकिन हमारे यहाँ पे स्टेशनरी आर्मेचर की बात की जा रही है तो जो रोटेटिंग फील्ड सिस्टम है हमारा बेसिकली उस वो अगर हाई स्पीड वर्क करता है तो उस कंडीशन में रोटर साइड पे जो उसकी वाइंडिंग्स है उसको कूल कराना इजी प्रोसेस हो जाती है, मोर एफिशिएंटली वो वहाँ पे जो उसकी कूलिंग है बेसिकली वाइंडिंग्स की वो इजीली हो जाती है। तो rotor side windings cooling is more efficient, cooling is more efficient. तो ये कुछ पॉइंट्स है, ये थोड़ा सा ध्यान में रख ना, तो ये अगर आपसे पूछ ली जाए इस तरह से क्वेश्चन बन जाए तो यहाँ पे अगर हम ऑप्शन रीड आउट करते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन में गिवन है reducing number of slip rings on the rotor, बिल्कुल सही है। अगर हम स्टेशनरी की आर्मेचर की बात करते हैं तो वहाँ पे हमें स्लिप रिंग्स दो यहाँ पे नंबर हमें रिक्वायर होते हैं क्योंकि डीसी सप्लाई करनी होती है इसलिए फील्ड सिस्टम में। ऑप्शन सेकंड में गिवन है हमें difficulty of providing high voltage insulation on rotor. यह भी हमने देख लिया कि रोटर के साइड पे अगर हम इंसुलेशन प्रोवाइड कराते हैं तो हमारे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क बन जाता है अगर हम बात करते हैं रोटेटिंग फील्ड सिस्टम की उस केस में, क्योंकि स्टेशनरी आर्मेचर के केस में ये थोड़ा ईजी प्रोसेस होता है। नेक्स्ट बात की जा रही है ऑप्शन थर्ड में armature is associated with large power as compare to the field circuit. यहाँ पे ऑप्शन थर्ड भी हमारा राइट हो जाएगा। ये बेसिकली अगर हमारे पास हाई वोल्टेज की अगर हम बात करें, हाई स्पीड पे वर्क कर रही है हमारी मशीन, तो उस कंडीशन में हमारे पास जो रोटेटिंग साइड होगा वहाँ पे जो वाइंडिंग्स होगी उसमें हाई वोल्टेज फ्लो होगा। उस कंडीशन में हमारे पास जो कूलिंग इफेक्ट वहाँ पे हम मोर एफिशिएंटली वर्क करा पाएंगे। तो उस कंडीशन में हमारे पास जो आर्मेचर अगर हमारा स्टेशनरी है तो वहाँ पे उसके कंपेयर में वो थोड़ा ज़्यादा मोर जो लार्ज पावर है वो वहाँ पे, मतलब बेसिकली अगर हम आर्मेचर की बात करें तो वहाँ पे ज़्यादा मोर एफिशिएंट होगी। वही इस ऑप्शन थ्री में बोला गया है। ऑप्शन फोर में बात की जा रही है ऑल ऑप्शन आर करेक्ट, तो ऑप्शन फोर हमारे यहाँ पे बेसिकली राइट हो जाएगा। तो आंसर हमारा ऑप्शन फोर हो जाएगा। सारे जो भी ऑप्शन गिवन है वो बिल्कुल सही है। I hope so कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। और ये थोड़े से पॉइंट है, ये थोड़े से ध्यान में रखिएगा अगर क्वेश्चन बन जाए। स्टेशनरी आर्मेचर की यहाँ पे बात की जा रही है, अगर आपसे बोला जाए कि रोटेटिंग फील्ड सिस्टम के केस में, तो उस कंडीशन में भी आपके पास ये जो सारे पॉइंट्स हैं वो सही होंगे। तो I hope so कोई भी डाउट नहीं होगा इस रिलेटेड। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी वहाँ पे डिस्कस कर लिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।